Hello everyone, welcome once again to Kids Learning Supriti Chaudhary and today we will discuss on homonyms and homophones and commonly confusing words यानि English में ऐसे बहुत सारे words हैं जो हमें बहुत ज्यादा confuse करते हैं उनके spelling या उनके meaning में कही न कहीं confusion रहता है इस वीडियो को अन तक जरूर देखें और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करें So let's start पहला word है Adapt, A-D-A, P-T यानि धालना या अनुकुल बनाना Second is Adapt, A-D-O, P-T यानि गोद लेना फिर है A-D-E, P-T यानि निपून देखिए Adapt से sentence You have to learn to adopt and change आपको अनुकुलन और परिवर्तन करना सीखना होगा फिर Adopt, A-D-O, P-T इससे sentence देखिए He has adopted a girl child उन्होंने एक बच्ची को गोद लिया है फिर तीसरा A-D-E, P-T Adapt He is adopt at computer वह computer में निपून है तो ये कुछ sentences है English में और Hindi में भी ताकि आपको आसान ही से समझ में आ जाए फिर मूव करते हैं अगले स्लाइड में और देखते हैं क्या-क्या words है Accept A-C-C-E, P-T Accept यानि सुिकार करना दूसरा है E-X-P-E-C-T यानि Expect आशा करना फिर तीसरा है Accept E-X-C-E-P-T यानि को छोर कर इन तीनों words के confusion को दूर करने के लिए उनके sentences कुछ इस तरह से हैं देखिए My request has been accepted मेरा अनुरोद स्विकार कर लिया गया है E-X-P-E-C-T Expect यानि आशा करना Don't expect me to come and visit you there मेरे वहां आने और आप से मिलने की उमीद ना करे फिर है E-X-C-E-P-T Accept Nothing more to do now except wait अब और कुछ नहीं करना है सिवाए इंतजार के मैं उमीद करती हूँ आपको इन sentence के द्वारा इनके meanings अच्छे से समझ में आ रहा होगा चलिए फिर अगले स्लाइड में चलते हैं फिर है कास्ट C-A-S-T कास्ट यानि फेकना या डालना फिर है C-U-S-T कास्ट यानि कीमत C-A-S-T-E कास्ट यानि जाती इनके meanings अलग-अलग है बट sound इनके same है इनसे sentence देखते हैं पहला है C-A-S-T कास्ट पेड ने लान पर एक लंबी चाया डाली second C-O-S-T cost the cost of book is rupees 50 पुस्तक की कीमत पचास रुपे C-A-S-T-E कास्ट यानि जाती he was from a higher caste वा उची जाती का था अगला वर rain R-A-I-N rain यानि वर्षा R-E-I-G-N rain यानि शाशन फिर R-E-I-N rain यानि लगाम लगाम R-A-I-N C-A-S-T-E the rains came and flooded the valley यानि बारिशाई और घाटी में पानी भर गया R-E-I-G-N rain यानि the rain of Ashok was a golden period in India अशोक का शाशनकाल भारत में एक सर्वनिर्मान काल था अशोप का साशनकाल भारत में एक शर्वनीम काल था आरी आयन रेन, you should rain in the expenditure आपको खर्च में लगाम लगानी चाहिए तो मैंने ये सारे एक्जम्पल्स वर्ड्स के इसलिए दिये हैं ताकि आपको कोई confusion ना रहे चलिए move करते हैं next slide में और देखते हैं कि क्या-क्या confusing words है जो आपको अक्सर confuse करते हैं B-E-E-R, B-E-E-R यानी बियर B-E-A-R, बियर यानी सहन करना B-A-R-E, बियर यानी नंगा Sentences कुछ इस तरह से है B-E-E-R, बियर, he ordered a pint of beer उसने एक pint beer का order दिया B-E-E-R, बियर, a beer's all mistake of his son वह अपने बेटे की हर गलती सहता है B-E-E-R-E, बियर, don't walk outside in your bare feet यानी नंगे पाओ बाहर ना घुमे Next step, F-O-R, for, यानी के लिए F-O-R-E, for, यानी सामने F-O-U-R, for, चार इनसे sentence देखिए He fight for the country, वो देश के लिए लड़ते है F-O-R-E, for, your seat is in the fourth part of the aircraft आपकी seat विमान के सामने वाले हिस्से में है F-O-U-R, for, यानी चार We got up at four in the morning, हम सुब़ चार बजे उठे फिर है, हेल H-A-I-L, हेल, यानी ओले या चपेट H-E-L-L, हेल, यानी नरक H-A-L-E, हेल, यानी स्वस्त H-A-I-L, हेल, से सेंटेंस होगा The victim was hit by a hell of bullets गोली की चपेट में आने से पीडिता घायल हो गई H-E-L-L, हेल, the pain has made her life a living hell दर्द ने उसके जीवन को नरक बना दिया है H-A-L-E, हेल, यानी स्वस्त She is still, हेल, and hearty at the age of 80 वो 80 साल की उम्र में भी चुस्त, दुरुस्त है आशा कर रही हूँ कि आपको सारे words के meanings सही से समझ में आ रहे होगे चलिए अब देखते हैं क्या-क्या words है Hair, H-A-I-R, hair, यानी बाल H-E-I-R, hair, यानी उत्तराधिकारी H-A-R-E, hair, यानी खरगोस H-A-I-R, बाल, यानी He plucked a hair from his arm उसने अपने हाथ से एक बाल नोच लिया H-A-I-R, hair, यानी उत्तराधिकारी After the death of the king, he had no hair Raja की मृत्यू के बाद उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं था H-A-R-E, hair, यानी खरगोश Do you know the story of the hair and tortoise? क्या आप खरगोश और कच्छुए की कहानी जानते हैं? चलिए, move करते हैं अगले slide पर और देखते हैं क्या-क्या words है यहाँ पर देखिए पहला है right, R-I-G-H-T right यानी सही R-I-T-E right यानी रिवाज W-R-I-T-E right यानी लिखना तो right, R-I-G-H-T right होप आपको समझ में आ गया होगा फिर है S-T-E-E-L still यानी स्टिल S-T-I-E-L still यानी अभी तक S-T-E-E-L still यानी चुराना चलिए, move करते हैं अगले slides में क्या-क्या है T-A-L-E tail यानी कहानी किसी को कहानी सुनाना T-E-E-L-L यानी कहना या बोलना T-A-I-L tail यानी पूच तो यहां हर एक words के meaning अलग हैं पर उनके जो pronunciation है वो सारे एक जैसे ही है सारे सुनने में एक जैसे लगते हैं पर उनकी जो मतलब निकलती हैं सारे अलग है Waste यानी बरबात करना WEST Waste यानी पस्चिम WAIST Waste यानी कमर ACCE SS यानी पहुच EXCSS यानी अधिक्ता फिर है ACCIDENT यानी दुरघटना INCIDENT इंसिडेंट यानी घटना यहाँ पे CONFUSION clear हुआ होगा आपको ACCIDENT यानी दुरघटना INCIDENT यानी कोई घटना DEAR यानी प्रियर वupidति DEAR यानी लियर यानी हीरन DEAR यानी प्रियर DEAR यानी हीरन FAIR यानी गोरा FAIRE यानी किराया Farmer F-A-R-M-E-R farmer यानि किसान F-O-R-M-E-R यानि पूर H-E-A-R here यानि सुनन H-E-R-E here यानि यहाँ H-E-A-R यानि सुनन H-E-R-E here माने यहाँ H-O-L-E hole यानि छेद W-H-O-L-E hole यानि संपूर तो यहाँ पे confusion नहीं रखना है आपको H-O-L-E यानि छेद W-H-O-L-E hole यानि संपूर दोनो ही सेम प्रोनाउसीशन है सेम साउंड है बट इनके मीनिंग बिलकुल अलग है अगला है मसाज यानि मालिश मैसेज यानि संदेश M-A-S-S-A-G-E मसाज यानि मालिश M-E-S-S-A-G-E मैसेज यानि संदेश थैंक यू फर वाचिंग आज के लिए इतना ही तब नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए चाचा बाई बाई टेक्यर